कि ब्रजेश सिंह मैटर है और उसको
हम्म। वो तो कह रहे हैं स्पेशल ठाकुर फोर्स है ये STF.
वो कह चुके हैं।
हाँ।
वो दे दूं।
हम्म।
अखिलेश सिंह यादव सोए थे, पाँच साल राजनीति किए, उनके पहले उनके पिता राजनीति किए, मायावती की, क्लोज होने के बाद कल्याण सिंह के हटने के बाद ये ये तीन रिजिम चला पंद्रह साल।
हम्म। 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 हम्म।
STF जब जान रहे थे कि ये ठाकुरों का, ठाकुरों को बचाने के लिए, अन्य को मारने के लिए ठाकुरों का क्यों नहीं खत्म कर दिए? विधायिकाओं में पार्लियामेंट में दो सौ तैंतीस लोग अपराधी हैं, हम नहीं कर रहे, सुप्रीम कोर्ट कह रहा है।
अच्छा।
अब क्या बचा है? राजा भैया जो रघुराज प्रताप सिंह है, ये ये जो है ये आपका अमर मणि थोड़ा सा बैक में चल रहे थे, लेकिन ये पिछली सदी के अंतिम दहाई से लेके और और अब तक अब तक जो जिन लोगों का ब्रजभूषण शरण सिंह, ये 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 क्या है?
हम्म। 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 हम्म।
ये रेपिस्ट, ये रेपिस्ट हैं।
मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं आदित्य कुमार। दरअसल हमारे साथ संपूर्णानंद जी हैं, जिनको पूर्वांचल गांधी के नाम से भी जाना जाता है, और ये किसानों के मुद्दे को लेकर और देश में जनहित के मुद्दे को लेकर हमेशा मुखर होकर अपनी आवाज बुलंद करते रहते हैं। हमारे साथ आज ये हैं, इनसे हम बातचीत करेंगे। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Welcome.
Sampurnanand जी, आप पूर्वांचल गांधी कहलाते हैं और आपके पोस्टर्स देखकर, आपकी किताबें देखकर लगता है आप बहुत पढ़े लिखे हैं। पता लगा आपने पीएचडी भी कर रखी है हिस्ट्री से, दिल्ली University से।
Delhi university. जी।
तो हम आज जब बात करने वाले हैं तो मंगेश encounter के बाद STF काफी चर्चा में है।
जी।
मंगेश का encounter हुआ, उसके बाद STF के अधिकारियों पर सवाल उठे कि वो चप्पल पहनकर कैसे मंगेश का encounter करने निकल जाते हैं।
जी जी।
मंगेश को कस्टडी में लेने के बाद वो उसको मार दिया जाता है कि वो भाग रहा होता है।
जी। जी जी।
और कई लोग ये भी आरोप लगाते हैं कस्टोडियल डेथ है ये, उसको जो है encounter दिखाने की कोशिश की गई है।
जी। जी जी जी।
तो हम इसी पर बात करेंगे क्योंकि STF का जो निर्माण हुआ था वो आप जानते हैं श्री प्रकाश शुक्ला को मारने के लिए, पकड़ने के लिए हुआ था, जो कल्याण सिंह ने अपने कार्यकाल में किया था।
जी जी।
तो आपको क्या लगता है कि स्पेशल टास्क फोर्स जो है वो काम सही तरीके से कर रही है या नहीं? उसके बाद आगे बात करेंगे इस पर प्रतिक्रिया।
Welcome पहले आपको और आपके चैनल को। चैनल आपका कौन है?
दस सच।
दस सच को बहुत स्वागत इसका कि आपने एक मानवीय सवाल किया है।
हम्म।
मैं एक ही सवाल हर किसी से पूछता हूँ, ऑनरेबल सीएम से भी यही पूछता हूँ, और पूरे आप जो वीडियो में जो भी दर्शक देख रहे हैं उस हर व्यक्ति से पूछता हूँ कि मंगेश को वापस कौन करेगा?
हम्म।
STF करेगा कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री करेंगे या कौन करेगा, या डीके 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 शाही करेगा?
हम्म। नहीं तो उत्तर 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 प्रदेश के मुख्यमंत्री ने पहले ही कह दिया था ना कि अपराधी या तो प्रदेश छोड़ दें या तो फिर उनका encounter हो जाएगा।
अपराधी क्या ऑनरेबल मुख्यमंत्री तय करेंगे या STF तय करेगा? अपराधी न्यायालय तय करेगा।
हम्म। हम्म।
ओके।
ओके।
और मैं किसी की हत्या पर नहीं, लेकिन बहुत व्यथित, बहुत दुखी हूँ।
अच्छा।
आपको बता दूं, जिस STF की बात आप कर रहे हैं, इस STF का गठन ही उन्नीस सौ अंठानवे में चार जून को जब श्री प्रकाश शुक्ल ने धमकी सुपारी ले ली थी उनकी हत्या का, और उसने चिल्लूपार के विधायक जो उस समय उनके साथ थे हरिशंकर तिवारी को भी मारने की, जो पहले श्री प्रकाश के सपोर्टर थे, उसको उठाने में इन लोगों का हाथ था, तो उस उनको भी कहा कि आप चिल्लूपार छोड़ दीजिए, हम वहाँ की राजनीति करेंगे।
हम्म। धमकी दी थी मुख्यमंत्री को मारे। हाँ, मुख्यमंत्री को। हम्म। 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 ठीक है।
जब ये पूरा मचा और मुख्यमंत्री के प्राण का पर उसने कहा कि आपको मारूंगा, तब उन्होंने कहा कि मृत्यु जिंदा या मरा हमको श्री प्रकाश चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो फ्रॉम वेरी इनिशियल टाइम जो है STF हत्या का विभाग है, STF मारने के लिए बना था, बना ही है, ये हम नहीं कह रहे हैं, ये उनकी वर्ड है, जिंदा या मुर्दा।
हम्म। हाँ।
उन्होंने पुलिस ऑफिशियल्स को बुलाया घर पर और कहा कि हमें श्री प्रकाश
हम्म। नहीं तो कुख्यात अपराधियों के लिए तो यही होना चाहिए।
आप तय करेंगे, कुख्यात अपराधी एक हजार मर्डर किया हो, ये फांसी की सजा आप तय करेंगे, आप दौड़ा के STF खटित किए मारेंगे, क्या बात करते हैं?
हम्म। हम्म।
ये तो हत्या का डिपार्टमेंट चला आ रहा है कि
हम्म। नहीं तो आपके हिसाब से क्या लगता है कि STF को बंद कर देना चाहिए फिर?
इमीडिएट बंद करना चाहिए, इमीडिएट STF
अगर ये अपराधियों के कान में आपकी आवाज जाएगी तो उनका तो हौसला बुलंद हो जाएगा कि STF बंद हो जाएगी।
इस किसी का हो, किसी का हौसला नहीं बुलंद होगा, किसी का हौसला नहीं बुलंद होगा।
हम्म।
आपको पता है अंठानवे में STF गठित हुआ है, उसके बाद कितने अपराध बढ़े हैं आपको आपको और सुनने वालों को बता दूं।
हम्म। हम्म।
किसने कहा कि STF गठन से STF गठन से अपराध के समाप्त होने का क्या रिश्ता है? कोई बताए, एक आदमी बताए कि क्या दहशत से द, दहशत से अपराध खत्म होता है?
नहीं, दहशत तो रहेगी ना अपराधियों में कि STF ठोक देगी।
ये किसने आपको बोला दहशत से?
हम्म।
इसी दौरान इसी दौरान
नहीं, एक एक एग्जांपल मैं आपको देता हूं, ये दहशत की जो बात आती है, जैसे आपने देखा कि नया मोटर व्हीकल एक्ट जब से आया, लोग हेलमेट नहीं पहनते थे, चालान धड़ाधड़ होने शुरू हुए तो लोगों ने हेलमेट पहनना शुरू कर दिया।
राइट, तो वह वह जो है किस बात के लिए कि एक कानून आया इस तरह का, जो अब उसी को पुलिस जब डंडे से हेलमेट मार के जब सिर पर रखवाती है तो कितना विरोध होता है, होता है ना।
हाँ, हाँ। हम्म। हम्म।
STF इसके लिए नहीं बना था कि आप दौड़ाते हुए मारें। कितने उदाहरण डिस्कवर कितने लोगों को किया गया। दूसरी बात कि अंठानवे के बाद हम कितने लोगों को सुनाए, उसमें बताए थे कि ब्रजेश सिंह, धनंजय सिंह, राजा भैया जो रघुराज प्रताप सिंह है, ये ये जो है ये आपका अमर मणि, थोड़ा सा बैक में चल रहे थे, लेकिन ये पिछली सदी के अंतिम दहाई से लेके और और अब तक अब तक जो जिन लोगों का ब्रजभूषण शरण सिंह, ये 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 क्या है?
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। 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 हम्म।
ये रेपिस्ट, ये रेपिस्ट हैं, ये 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 हत्यारे हैं, सब कुछ है।
मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं हम्म। हम्म। किडनैपर्स हैं। अच्छा।
आपकी गोली STF कहाँ सोया हुआ है? STF STF इनके ये क्या संत हैं? और क्या मंगेश को गोली क्यों मारा गया? किस बात के लिए मंगेश को माना कि उसने सुल्तानपुर जो है, जो सुनार की दुकान थी व्यवसायी की, उसमें वो शामिल था, उस लूट में शामिल था। आप गोली मार देंगे?
मतलब विपिन सिंह को अगर मारा जाता तो आप ये आवाज ना उठाते।
आप गोली मार देंगे?
नहीं, अगर विपिन सिंह जो मेन आरोपी था, मेन आरोपी था उस लूट का,
मैं बिल्कुल किस विपिन सिंह की, मैं आज भी बिल्कुल आवाज उठाता यार। आपके और मेरी सोच में बहुत अंतर है।
हम्म,
मैं यदि विपिन सिंह को ये मारे होते, डीके शाही की टीम गन डाउन की होती, तो एक और मुझे तकलीफ होता।
हाँ, हाँ,
आप गन डाउन क्यों करेंगे? वो विपिन सिंह ही लूटा हो।
हम्म,
ये जो अखिलेश सिंह और यादव और तमाम लोग कह रहे हैं कि ये जाति का मैटर है, और उसको
वो तो कह रहे हैं स्पेशल ठाकुर फोर्स है ये STF, हाँ,
वो कह चुके हैं। वह सोए थे क्या अखिलेश सिंह यादव? विषयांतर हो जाएगा, वहीं अखिलेश सिंह का उत्तर दे दूं।
हम्म,
अखिलेश सिंह यादव सोए थे, पाँच साल राजनीति किए, उनके पहले उनके पिता राजनीति किए, मायावती की, क्लोज होने के बाद, कल्याण सिंह के हटने के बाद ये ये तीन रिजिम चला पंद्रह साल।
हम्म, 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 हम्म,
STF जब जान रहे थे कि ये ठाकुरों का, ठाकुरों को बचाने के लिए, अन्य को मारने के लिए ठाकुरों का क्यों नहीं खत्म कर दिए?
हम्म,
ये क्यों आरोप लगा रहे हैं आज किसी के ऊपर क्यों आरोप लगा रहे हैं?
हम्म,
आरोप कैसे गढ़ा जा रहा? आपको पता है कि बिगनिंग के समय से यह हत्या का विभाग है।
हम्म,
यह श्री प्रकाश को मारने के लिए ही खोला गया था। और एक और महत्वपूर्ण बात बता दें कि जब श्री प्रकाश मार दिया गया तो इसको बैन करने के लिए, इसको डिसॉल्व करने के लिए पुलिस टीम ने प्रोसीड किया सरकार के पास।
हम्म, अच्छा, क्या काम पूरा हो गया है, अब बंद बंद करिए।
कल्याण, हाँ काम पूरा हो गया, अब इसको बंद कर दिया जाए, इसको आगे बढ़ा दिया गया और आगे बढ़ा दिया गया तो कल्याण सिंह ने सपोज करिए आगे बढ़ा दिया, उनको भय था एक मारा गया, हो सकता था और कोई मार देता।
हाँ ठीक है। हम्म, हाँ हाँ, उनके गुर्गे उर्गे ना मार दें।
मायावती, मुलायम सिंह यादव, अखिलेश सिंह यादव कहाँ थे, किस गली में थे? आज ये आरोप बिना मतलब का न लगाएं, ये कहें कि यह नजीर दें कि प्रारंभ से ही यह हत्या का विभाग है, प्रारंभ से ही है।
हम्म,
इसने सुबह वो विकास दुबे की हत्या की, STF हथकड़ियों में ले आके उज्जैन से ले आके किस तरीके से का, किस तरीके से मारा उसको आपने देखा।
हम्म, गाड़ी पलटा देती है। हम्म,
अतीक और उसके भाई अशरफ को कैसे हथकड़ियों में ले जाते हुए और प्रोसीड करते हुए अब मेडिकल चेकअप के दौरान जो है किस तरीके से गोलियों से भून दिया गया।
हम्म, कस्टडी के अंदर हम्म,
उसका उसका लड़का जो भाग रहा था, असद या कौन असद था, वो उसको गाड़ी से भागते हुए कैसे,
लेकिन आप पर यह आरोप लगेगा गांधी जी कि आप जो है अपराधियों के पक्ष में खड़े होकर बात कर रहे हैं।
नहीं हमारे ऊपर अपराध का आरोप लगवा दीजिएगा, आपको लगवाना होगा तो जैसा आप करें। कौन कौन हमारे ऊपर अपराध?
आप अतीक की बात कर रहे हैं, अतीक अपराधी नहीं था।
जी आप मारने के तरीके पर मुझसे बात करिए यार, मैं क्या कह रहा हूं, मैं उसको सर्टिफिकेट दे रहा हूं अतीक को कि आप इस ढंग से मारा जाता है। जब हथकड़ियों में तू कैद कर लिए हो तो न्यायालय न्यायालय तो बना ही था ना, न्यायालय में आप प्रोसीड करके ले जाइए।
हम्म, हम्म,
आप हथकड़ियों में चारों तरफ से पुलिस घेरी हुई और क्रिमिनल्स बुला के दगवा रहे हैं, ऐसे सिस्टम नहीं चलता है। मैं ये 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 नहीं कह रहा हूं कि आप जो कह रहे हैं वो सही कह रहे हैं।
हम्म,
और आप जैसे, मैं जब धनंजय सिंह, ब्रजेश सिंह और इनका ये अमर मणि और ये इनका जिनका नाम ले रहा हूँ कि हाँ ये ये गैंगस्टर हैं, ये क्रिमिनल्स हैं, ये माफिया हैं, सब जानते हैं, पूरी देश जानती है, पूरी जुडिशियरी भी जानती है।
हम्म, सोनू मोनू ये सब। हम्म। अच्छा, आप क्या चाहते हैं? जैसे आपने कहा कि STF तोड़ दिया जाए।
STF तोड़ दिया जाए, मैं तो इमीडिएट तोड़ा जाए STF को, इमीडिएट हत्या का डिपार्टमेंट है, इमीडिएट तोड़ा जाए STF को।
हाँ। हाँ।
मैंने सुप्रीम कोर्ट में चिट्ठी पहुंची हुई है।
तो फिर इन माफियाओं के खिलाफ क्या कार्रवाई की जाए आपके हिसाब से?
अरे इस देश कैसे चल, अंठानवे के पहले कैसे चल रहा था? कानून बना है, अब भारतीय संहिता न्याय संहिता कन्वर्ट हो गई, आईपीसी बनी है, जिस पर आज़ादी के सतहत्तर साल बाद सब कुछ वही है, कानून का बना हुआ है, प्रोसीडिंग बनी हुई है और न्यायालय बना हुआ है।
हम्म। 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 हम्म।
न्यायालय एक सौ मर्डर करने वाले को आप प्रोसीड करिए, वो हैंग करेगा, बना हुआ है, समझ गए ना?
हम्म। हम्म।
ये काम करिए। बहुत
मतलब ये ये सरकारें या फिर ये रोज राजनीतिक पार्टियाँ हैं, ये संविधान के हिसाब से नहीं चल रही हैं, आपका ये कहना है?
मैं ये नहीं चल रही है, मैं बिल्कुल नहीं चल रही है। मैं STF के बारे में बता दूं, मैं बिल्कुल बन गई है।
मतलब कार्यपालिका न्यायपालिका बन गई है।
मैं STF को हत्यारा विभाग कहता हूं और STF का इस्तेमाल सत्ता के लोग सत्ता में पहुंचने के लिए, सत्ता की भूख मिटाने के लिए STF का बहुत गलत इस्तेमाल होता चला जा रहा है।
हाँ।
आप देखिए ना कि STF का गलत इस्तेमाल हो रहा है,
हम्म। मतलब आप कहते हैं कि STF बंद होना चाहिए,
इमीडिएट भंग कर दिया जाना चाहिए। और जैसे कानून में जितने आर्टिकल्स हैं, इतने आर्टिकल्स हैं, ये क्या, ये क्या, ये तो पूरा श्री प्रकाश को मारने के लिए ही बना था और मारने वाले विभाग को उसकी पूजा के लिए नहीं बना था।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप मारेंगे कैसे? उसने जितनी भी हत्याएं की, श्री प्रकाश साहब की बिरादरी का था, एक दर्जन जितने यहाँ के लीडर थे सब सभी उसको सपोर्ट कर रहे थे पूरी राजनीति से।
हम्म।
और देखिए ना कि सारे टॉप लेवल के गुंडे अपराधी राजनीति में गए हैं। विधायिकाओं में पार्लियामेंट में 233 लोग अपराधी हैं, हम नहीं कर रहे, सुप्रीम कोर्ट कह रहा है।
हम्म। अच्छा।
अब क्या बचा है? आप मार दीजिए इनको ना, एसडीएम दौड़वाइए इनको, पहले इनको गोली मारिए ना, पहले गोली इनको मारिए। विधायिकाओं में गए गैंगस्टर, माफिया, अपराधी, रेपिस्ट को पहले गोली मारिए। मंगेश को गोली क्यों मारी गई, किस बात के लिए मारी गई? वह स्वर्ण व्यवसायी के यहाँ लूटा भी था सोना, तो उसको गोली से मार देंगे आप, प्रोसीड करके पकड़ के न्यायालय। इतनी जल्दीबाजी हो गई, आज तो उसका सोना वापस हो गया स्वर्ण व्यवसायी का। आप हमें बताइए, सोना मिल गया, उसने पुलिस को पुरस्कार भी व्यवसायियों ने मिल के उनको सम्मानित भी किया, डीजीपी को सम्मानित किया, प्रशांत सिंह को।
हम्म। हम्म।
मंगेश को दे देंगे, कौन देगा? मेरा एक सवाल है। STF तोड़ दें, STF तोड़ें। मैं सबको लिखा हूं, 2 अक्टूबर को लखनऊ में गांधी प्रतिमा पर सत्याग्रह करूंगा। ये हत्या का विभाग चलेगा? ये मुल्क भगत सिंह, गांधी, अंबेडकर, कलाम का है। आज़ादी लड़कर और कुर्बानी दे के मिली है। ये हत्या का विभाग बनाकर राजनीति का गेम खेलने के लिए नहीं बनी है।
हम्म। हम्म।
और और इल्जाम एक
तो आप भगत सिंह के रास्ते पे चलेंगे, गांधी जी के रास्ते पे चलेंगे?
कौन कहता है भगत सिंह और गांधी का रास्ता दो था? जो पढ़े लिखे, पढ़े पहले पढ़ना सीखे कि भगत सिंह भगत सिंह का पहले वो जेल डायरी और उनकी पुस्तकें पढ़े।
नहीं, कहते हैं भगत सिंह हिंसा करके।
भगत सिंह ने कहा, कुछ नहीं कहा था। भगत सिंह हत्या के और हत्या के रास्ते पर थे ही नहीं। उन्होंने इन ओह बम ब्लास्ट किसको मारने के लिए किया था?
नहीं, बम तो ब्लास्ट किया था ना जाके असेंबली में मारने के लिए, मतलब रास, रास्ता तो हिंसा का था ना वो।
पहले पढ़, पहले पढ़ा लिखा करिए। वो हिंसा का रास्ता था। उसने पढ़े हैं पंपलेट पर और सब पर।
नहीं, पंपलेट था, अगर किसी को चोट आ जाती तब वहां पर।
उसमें पहले अगर चोट आ जाती है क्या बात कर, उसमें लिखा ही हुआ था, पहली लाइन थी कि हमारी नीयत किसी को मारना नहीं है। आप पहले किसी चीज को पढ़ा करिए। ये तो जो कम पढ़े लिखे लोग हैं, गांधी को भगत से कहीं कोई रास्ता दो नहीं था, दोनों को मुल्क का
हम्म। मतलब गांधी जी और भगत जी का रास्ता, भगत सिंह का रास्ता एक था।
बिल्कुल वो सत्य और अहिंसा की बात करते थे, तो वह सत्य अहिंसा एक एक्सट्रीम सत्य अहिंसा की बात करते थे।
हम्म। हम्म।
ये रास्ते में यदि डायर ने गोली मारी थी, माइकल ओ डायर ने, यदि यदि सैंडर्स ने गोली मारी थी, तो सैंडर्स की हत्या तो होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए, सीधी सी बात है।
हम्म। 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 हम्म।
हिंदुस्तान पर गोली चलाई थी, हिंदुस्तान पर गोली चलाई थी, ठीक है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
और डायर ने गोली चलाई थी, जलियांवाला में आदेश दिया था, उधम सिंह ने क्रैक्सटन हॉल में मारा, जब चढ़ के मंच पर जा रहा था तब मारा।
तो उधम सिंह ने मारा जाके लंदन ने, भाषण दे रहे थे, भाषण देने के।
ये हमारी, ये हम, ये, ये, ये हमारी आज़ादी और हमारे उसका प्रश्न है।
हम्म।
मैं भगत सिंह को न त्याग सकता हूँ, न गांधी को त्याग सकता हूँ। इस तरह की जगहों पर जहाँ इस तरह से मंगेश को मारा जा रहा है, किसी को मारा जा रहा है, यहाँ पर मैं गांधी रहना पसंद करता हूँ, पक्का रहना पसंद करता हूँ।
हम्म। हम्म।
इनसे, इससे गया गुजरा तो कोई कानून ही नहीं हो सकता।
क्या लगता है कि इससे जुडिशरी पर बड़ा असर पड़ रहा है?
अरे जुडिशियरी पर बड़ा बड़ा असर की बात कर रहे हैं कि जुडिशियरी की कोर जो आत्मा होती है उसका ये सब हनन कर रहे हैं। ये जुडिशियरी का काम है, अपने हाथ में तुम गन डाउन करके मारते चले जा रहे हो।
हम्म।
मैं कुछ नहीं जानता, मैं ये कहता हूं कि कोई बताए कि STF हत्या का विभाग नहीं है, कोई एक आदमी प्रदेश का सुनने वाला आपके हमें बताए।
हम्म।
और मंगेश को जिंदा कौन करेगा ये बताएं, ऑनरेबल जोगी जी बताएं कि मंगेश को जिंदा कर नहीं करेंगे तो इसको चलने क्यों दे रहे हैं।
हम्म। चलिए,
और अखिलेश सिंह जैसे लोगों से जो सवाल कर रहे हैं जाति का, सोए थे क्या जब पाँच साल चीफ मिनिस्टर थे, क्यों नहीं STF तोड़ दिए?
एस टी STF हटा दिया। हाँ ठीक है, चलिए बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये पूर्वांचल के गांधी जी हैं, आप गूगल पर जाएंगे तब भी पूर्वांचल गांधी नाम जाने जाएंगे। गांधी और भगत सिंह की विचारधारा को एक साथ लेकर चलते हैं। इनका सीधे तौर पर यह कहना है कि STF पर जो सियासत की जा रही है वो सियासत से परे हटकर देखा जाए तो STF को बंद कर देना चाहिए। STF एक हत्या वाला विभाग है और ऐसा विभाग है जिसमें सिर्फ और सिर्फ ठोकों की चल रही है। वहां पर ना न्यायपालिका ध्यान रखा जा रहा है, ना जुडिशरी को ध्यान में रखा जा रहा है। अपराधी घोषित कौन करेगा ये तय होने से पहले अगर STF अपना फैसला सुना देगा तो फिर न्यायपालिका पर भी सवाल खड़े हो जाएंगे, देश की न्यायिक व्यवस्था पर भी सवाल खड़े हो जाएंगे। और इसी को लेकर STF को बंद करने की मांग की जा रही है पूर्वांचल के गांधी द्वारा।